शनिवार शाम को ब्लूम्सबरी प्रकाशन आलोचना के घेरे में आ गया जब उसने मोनिका अरोडा, सोनाली चितालकर और प्रेड़ना मलोतरा द्वारा लिखित डेलही रायट्स 2020 दे अंटोल्ड स्टोरी का प्रकाशन वापस लेने की घोशना की। इसके बाद बहुत सारे गैरवामपंथी लेखकों ने इस कदम के विरोध में ब्लूम्सबरी के साथ अपने कॉंट्रेक्ट रद करने की बात कही। आनंद रंगनाथन ने कहा कि वे अपनी आने वाली पुस्तक का एडवांस ब्लूम्सबरी को लोटा देंगे। ऐसी ही घोश शेफाली वैद्य ने की। नित्यानंद मिश्र ने भी अपनी पुस्तक सुनाम का प्रकाशन स्थगित कर दिया है। अन्य लेखकों के विरोध के अलावा संजीव सान्याल ने इस कदम को वैचारिक सेंसर्शिप कहा। इसके बाद गरुड प्रकाशन ने घोशना की कि वे ह हिंदी व अंग्रेजी दोनों में डेली राइट्स पुस्तक का प्रकाशन करेंगे। इसके बाद ओर्डर्स की भरमार के कारण गरुड प्रकाशन का सर्वर भी फेल हो गया और ट्वीटर पर ट्रेंड हुआ वन ओर्डर वन स्लैप।